जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Khortha King Official पे। एक नोटिस थोड़ी देर पहले ही निकल करके आया हुआ है। आप यहाँ पे नोटिस का ये डेट देख सकते हैं बारह बारह दो हज़ार तेईस, जो कि थोड़ी देर पहले ही आया हुआ है JSSC CGL को लेकर के। झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023, और ये 2023 का ये फिर से एक बार नया नोटिस और एक नया एग्जाम डेट आ गया है। लेकिन यहाँ पे कुछ सवाल फिर से उठ सकता है कि थोड़ी देर पहले जो कंडक्ट कराने वाली एजेंसी थी उसका कहना था कि कम से कम दो महीने का समय हमको लगेगा, है ना। इसका कहना था कि हमको कम से कम दो महीने का समय जो वो कम से कम चाहिए। तो अगर देखा जाए तो दिसंबर और जनवरी ये दो महीने का समय उसको चाहिए था। तो अगर देखा जाए तो दिसंबर पंद्रह दिन, एक महीना जनवरी और पंद्रह दिन फरवरी, तो उस हिसाब से फरवरी तक जाना था, या फरवरी या तो फिर मार्च तक एग्जाम हो सकता था। लेकिन यहाँ पे जो एग्जाम का डेट रखा गया है वो इक्कीस फर इक्कीस जनवरी को रखा गया है और अट्ठाईस जनवरी को, दोनों दिन संडे पड़ता है। अब देखिए कि एग्जाम का डेट में गैपिंग भी, जबकि इस तरह से कभी एग्जाम होता नहीं है जनरली कि एक एग्जाम इक्कीस को रखा जाए और एक एग्जाम फिर सीधा अट्ठाईस को ले जाया जाए। ये डेट को लेकर के भी एक थोड़ा संकोच है, है ना, संदेह संदेह के नज़र से देखा जा रहा है कि इस तरह के डेट जो होते हैं वो एग्जाम डेट जनरली नहीं होता है, होता भी है तो लगातार होते हैं या तो फिर एक दो दिन आगे पीछे होता है। लेकिन खास करके जब कोई कंपटीशन का एग्जाम होता है तो वो लगातार ही होता है। जब मैट्रिक इंटर का एग्जाम होता है या कोई कह सकते हैं कि उस तरह से जब एग्जाम होता है तब आगे पीछे होता है उस तरह से। लेकिन जितने भी कंपटीशन का एग्जाम होता है वो ज़्यादातर देखा गया कि सीरियली होता है। मे भी हो सकता है कि दो दो संडे को भी एग्जाम ये ले ले इस तरह से। लेकिन फिर भी यहाँ पे सवाल उठता है कि क्या ये सरकार जो वो दबाव में ये नोटिस निकाला हुआ है, इस पे भी सवाल उठ सकता है, है ना। हो सकता है कि यह जो निकाला हुआ जो नोटिस है ये दबाव में निकाला गया हो झारखंड सरकार के द्वारा, ताकि जो आंदोलन होने वाला है वो उसके पहले हम कहीं ना कहीं आंदोलन को कमज़ोर कर दें, ताकि छात्र जो वो अपने पढ़ने में लग जाए और फिर आंदोलन ये और कमज़ोर हो जाए। तो इसके कई मायने निकाले जा सकते हैं। आप अपने तरीके से भी इस बारे में आप सोच सकते हैं कि क्या इसका आ, इसमें सही है क्या गलत है, इसके बारे में आप खुद भी चाहे तो आप समझ सकते हैं।
परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु प्रवेश पत्र डाउनलोड करने संबंधी सूचना आयोग के अधिकृत वेबसाइट पर यथाशीघ्र प्रकाशित की जाएगी। बाकी का बोला गया कि डाउन जो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का तिथि जो वो जारी किया जाएगा, लेकिन इसके पहले भी एक यहाँ पे है कि रिजेक्शन लिस्ट अभी तक जारी नहीं किया गया है। तो पहले तो रिजेक्शन लिस्ट जारी किया जाएगा, उसके बाद एडमिट कार्ड ही जारी किया जाएगा। पहले तो एडमिट कार्ड जारी नहीं होगा, बाद में रिजेक्शन लिस्ट तो आएगा नहीं। तो उसके पहले तो मेरे हिसाब से लगता है कि रिजेक्शन लिस्ट पहले जारी किया जाना चाहिए जेएसएससी के द्वारा, उसके बाद में फिर एडमिट कार्ड जो वो जारी किया जाना चाहिए। खैर जो भी हो, आप इस बारे में क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं और इस नोटिस का अर्थ आप क्या निकाल सकते हैं? क्या ये जल्दबाजी में निकाला गया, एक बार फिर से ये जल्दबाजी में निकाला गया नोटिस है, या तो फिर वाकई में जनवरी में इसका एग्जामिनेशन हो जाएगा? आप इस बारे में क्या सोचते हैं, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं बाकी के अगले वीडियो में और डिटेल में इसमें हम बात करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।